Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, Institute of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of family law 2 which is mentioned in our case mat. Case का नाम है M S Nopany investment private limited versus Santokh Singh. ये 2007 का केस है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस के फैक्ट ये हैं कि इस केस में Santokh Singh अपने घर को चार साल के लिए लीज पे दे देता है नोपनी इन्वेस्टमेंट को। तो चार साल के बाद Santokh Singh का जो छोटा भाई होता है वो कहता है नोपनी इन्वेस्टमेंट को कि आप मेरे घर को खाली कीजिए क्योंकि अब आपका चार साल का टेन्योर पूरा हो चुका है और चूंकि भैया साथ यहाँ पे नहीं है तो भैया की जगह पर मैं ही आपको घर खाली करने के लिए कह रहा हूँ। तो नोपनी इन्वेस्टमेंट कहता है कि आप जो है वो सीनियर मोस्ट मेंबर नहीं है अपने घर के, इसलिए आप करता नहीं हैं। चूँकि आप करता नहीं हैं तो आप हमें घर खाली करने के लिए नहीं कर सकते, क्योंकि Santokh Singh जो है वो इस घर के सीनियर मोस्ट मेंबर हैं तो करता वही है। यंगर ब्रदर को नोपनी इन्वेस्टमेंट जो है करता नहीं मानता है और घर खाली करने से मना कर देता है। तो इस केस का इशू ये है कि in absence of Santokh Singh क्या उसका यंगर ब्रदर करता कहलाएगा या फिर नहीं कहलाएगा। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है कि जो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का वो करता होता है, और अगर senior most member Hindu undivided family का अब्सेंट हो तो उसकी जगह पर कोई दूसरा सीनियर मोस्ट मेंबर जो है वो करता होगा। तो प्रेजेंट केस में अगर देखा जाए तो संतोख जो कि एल्डर ब्रदर था वो अब्सेंट था, तो उसके अब्सेंस में उसका जो यंगर ब्रदर है वही कर्ता कहलाएगा। तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट जो है यंगर ब्रदर को कर्ता डिक्लेयर करती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में मैंने अपने WhatsApp नंबर को पिन आउट कर दिया है। आप WhatsApp नंबर पे मैसेज करके Pdf अवेल कर सकते हैं। Thank you so much.